नमस्कार, सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का स्वागत है poshan tracker App की एक नई वीडियो में। तो जैसा कि poshan tracker App में एक नया अपडेट आया हुआ है, ये जो अपडेट है आप लोगों के लिए 18.7.3 का एक नया अपडेट आया हुआ है। इस अपडेट को जानने के लिए कि इस अपडेट में क्या आया हुआ है, इसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे जो प्ले स्टोर का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, आप लोग अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में आ जाइएगा। प्ले स्टोर को आप लोग सिंपली इस प्रकार से ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च करेंगे पोषण ट्रैकर। पोषण ट्रैकर लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको poshan tracker App पे क्लिक कर देना है। जैसा कि हमने यहाँ पे poshan tracker App को अपडेट कर लिया है, आप लोग जैसे ही प्ले स्टोर में आएंगे तो आपको यहाँ पे अपडेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनें poshan tracker App के इस नए अपडेट को जरूर अपडेट कर लीजिएगा, ठीक है। अब आइए जानते हैं यहाँ पे कि ये अपडेट में क्या आया हुआ है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे एरो पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे वर्जन दिखा देता हूँ। ये जो वर्जन है 18.7.3 और ये 30 जुलाई 2023 को ये अपडेट आया हुआ है, यानी कि ये एकदम लेटेस्ट अपडेट है। आ, सभी सेविका बहनें जरूर इस poshan tracker App के नए अपडेट को अपडेट कर लेंगी, ठीक है। अब जानते हैं यहाँ पे व्हाट्स न्यू में क्या लिखा गया है। तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ अपडेट नहीं है, लिखा गया है hot fix for calendar issue while migrating from pregnant to lactating mother. जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं पिछले कई अपडेट से कि हम लोगों को जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको माइग्रेट करने में काफ़ी सारी दिक्कतें आ रही थी। हालांकि इसका जो पिछला अपडेट आया था 18.7.2, उसमें हमने आपको बताया था कि अगर आपको इस प्रकार से प्रॉब्लम आ रही है कि गर्भवती महिला को धात्री महिला में ट्रांसफ़र करने के लिए जो कैलेंडर का ऑप्शन नहीं खुल रहा है, उसके लिए आप या तो poshan tracker App को अनइंस्टॉल कर दीजिए और उसके बाद इंस्टॉल कीजिए तो आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, या फिर आप poshan tracker App के ऐप इंफॉर्मेशन में जाके क्लियर डाटा क्लियर कैसे करने के बाद आप लोगों की ये जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जा रही थी। तो कुछ आंगनबाड़ी सेविका जो है उनको सेटिंग करने में प्रॉब्लम हो रही थी, तो अब उनके लिए ये फाइनल अपडेट आ चुका है। अब आप लोग को आसानी से जो गर्भवती महिला है उसको आप लोग आसानी से माइग्रेट कर सकते हैं धात्री महिला में, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग इसको अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद सिंपली हम इसको ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको एक इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे कि जितने भी आंगनबाड़ी सेविका बहनें हमारे इस वीडियो को देख रही हैं उनसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आती है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आगे की जो वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आप तक मिलती रहे। तो चलिए अब हम चलते हैं बेनिफिशरी वाली कैटेगरी में। जैसे कि हम लोगों को गर्भवती से धात्री में माइग्रेट करने में काफ़ी सारी दिक्कतें आ रही थी, तो जिनको भी अभी प्रॉब्लम आ रही है वो प्रॉब्लम अब आपकी यहाँ पे 100% सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम प्रेग्नेंट वुमेन पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि सेवन मंथ से ऊपर जो भी गर्भवती महिलाएं हो जाती हैं तो उनको हम लोग डिलीवरी होने के बाद यहाँ पे उनको आसानी से माइग्रेट कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे नाइन मंथ की जो एक गर्भवती महिला है उसकी कैटेगरी को ओपन करके दिखाते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट करें। उसके बाद जो सेकंड वाला ऑप्शन है यहाँ पे स्तनपान कराने वाली माँ के पास प्रवास यानी कि माइग्रेट का जो ऑप्शन है वो सेकंड नंबर ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको आसानी से ये जो कैलेंडर की प्रॉब्लम है वो आपकी यहाँ पे ठीक हो गई है। अब आप लोग जितने भी गर्भवती महिला को माइग्रेट करना चाहते हैं आप लोग आसानी से यहाँ से कर सकते हैं। जो भी यहाँ से डेट वगैरह सिलेक्ट करना है, जिनकी डिलीवरी हो चुकी है, आप लोग यहाँ से डेट को सिलेक्ट करेंगे, फिर ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे विस्थापित पे क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये आपसे पूछेगा कि क्या आप वाकई इस लाभार्थी को माइग्रेट करना चाहते हैं, तो आप लोग सिंपली हाँ पे क्लिक कर देंगे। तो आपका यहाँ पे जो भी लाभार्थी है वो माइग्रेट होके जो स्तनपान कराने वाली कैटेगरी है वहाँ पे आसानी से चली जाएगी। उसके बाद आप लोग जो भी बच्चे का जन्म हुआ है उसका आप लोग डिटेल्स वहाँ पे फिल कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।